Namaskaram. तो आज हम Statistics, Mathematics का जो एक पार्ट है Statistics, उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो उस Statistics में हम स्टार्ट करने वाले हैं Median. Median जो ये आपका टॉपिक है, ये आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड से, आप एट्थ स्टैंडर्ड से ही बोल सकते हो, एट, नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ये जो स्टैंडर्ड्स है ये स्टैंडर्ड्स में यूजेबल होता है। और उसके बाद आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाओगे या फिर कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देने जाओगे ना, तो Statistics एक पार्ट रहेगा ही रहेगा और उसमें Median का एटलीस्ट एक ना एक क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखोगे ना तो उसमें एक ना एक तो क्वेश्चंस आ जाएगा। ओके, तो आज हम Median के ऊपर बात करने वाले हैं। ओके, तो Median क्या होता है सर? Median मतलब Median, देखो नाम में कुछ तो दिख रहा है, Median मतलब Median, Median मतलब बीच में, ओके, Median मतलब मिडल, मिडल। ओके, इंग्लिश में Median का दूसरा वर्ड बोल सकते हैं मिडल। तो मिडल को हिंदी में क्या बोलते हैं? बीच में। ओके, तो जो बीच की जो वैल्यू रहती है ना उसको Median बोलते हैं। ओके, तो जैसे कि अभी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ इधर, five seven three four five, oh sorry six. Okay, तो सर इसका Median क्या होगा? सर इसका Median हो जाएगा थ्री, बट ये रॉन्ग आंसर आएगा सर आपका। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है ना, इसमें आपको सबसे पहले असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ता है। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़ा तक number, okay, from smallest number to the largest number. Okay, तो इसमें स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है? Three, four, five, six and then seven. अभी इसमें आपको मिडल कौन सा दिख रहा है? तो सर मिडल हमें फाइव दिख रहा है। ओके, तो मिडल आपको फाइव दिख रहा है तो वो आपका बन गया median. Okay, simple as that. Okay, तो Median का सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल के साथ Median क्या होता है वो भी आपको बता दिया। ओके, तो Median, ओके, तो Median का डेफिनेशन है if the number in the data are arrange in ascending order. देखो मैंने क्या बताया आपको, डाटा दिया है, डेटा दिया गया है आपको, किसी एक पर्टिकुलर कमोडिटी का आपको डेटा दिया गया है, तो उसके बाद आप डायरेक्टली उसका Median नहीं निकाल सकते, पहले उसको आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा। किसमें, कौन से ऑर्डर में असेंडिंग, कौन से ऑर्डर में आपको अरेंज करना पड़ेगा? असेंडिंग ऑर्डर में, arrange in ascending order. Arrange in ascending order में आप एक बार उसको कर लोगे तो उसके बाद जो भी मिडल मोस्ट पोजीशन पे जो वैल्यू रहेगी वो आपका बन जाएगा Median. Simple as that. कोई इतना साइंटिफिक Mathematics लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, एकदम सिंपल है। Statistics बोले तो एकदम स्कोरिंग सब्जेक्ट रहता है। ओके, तो Median में भी दो कैटेगरीज आते हैं, एक है ungroup data. Okay, ungroup data में भी दो वेरिएशन है, एक इवन नंबर जब रहेंगे तब और एक ऑड नंबर्स रहेंगे तब। ओके, तो उसके बाद जो दूसरी कैटेगरी है वो है ग्रुप डाटा। तो ग्रुप डाटा हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में कवर अप करेंगे। इस लेक्चर में हम अभी सिर्फ अनग्रुप डाटा के ऊपर बात करेंगे। तो सर अनग्रुप डाटा मतलब क्या होता है? अनग्रुप डाटा में आपको क्लास इंटरवल्स नहीं दिए रहते, सिर्फ आपको फ्रीक्वेंसी दी रहती है। फ्रीक्वेंसी मतलब सर फ्रीक्वेंसी कुछ तो नया नाम आ रहा है सामने, तो फ्रीक्वेंसी मतलब ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। फ्रीक्वेंसी मतलब वैल्यू, जो आपको वैल्यू दी गई रहेगी, या फिर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन बोल सकते हो आपको। जैसे कि इधर मैंने आपको दी है अभी eight nine eleven ten seven, ये आपको मैंने एक सेट ऑफ नंबर्स दिए। ओके, सेट ऑफ नंबर्स दिए, तो इसको हम फ्रीक्वेंसी भी बोल सकते हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन भी बोल सकते हैं, या फिर वैल्यूज भी बोल सकते हैं। ओके, तो इसको सबसे पहले हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप ऑटोमेटिकली आपको आपका Median मिल जाएगा। ओके, तो सबसे पहले हम अनग्रुप डाटा में जो ऑड नंबर्स, ऑड ऑब्जर्वेशंस रहेंगे आपके, तो उसका पहले फॉर्मूला देख लेते हैं। जब ऑड ऑब्जर्वेशंस रहेंगे तो वो कैसा करने का, तो सर ऑड ऑब्जर्वेशन जब रहेंगे आपके तो उसमें simple as that median is equal to N. Sir ये एन क्या होता है, हमेशा याद रखना Statistics में एन मतलब number of observation. Okay, small N जिधर भी दिखेगा ना आपको Statistics में, उसका मतलब होता है number of observation, simple as that. कोई जिधर भी आप एन देखोगे ना, बहुत सारे फॉर्मूलेज आएंगे। अभी आप Statistics में अभी मैं Median पढ़ा रहा हूँ, आगे Median Mean पढ़ाऊंगा, Mode पढ़ाऊंगा, फिर रिग्रेशन आएगा, फिर बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स आएंगे, उसमें एन बहुत यूज होता है। तो एन मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। इतना आप याद रखो तो बहुत बेनिफिट्स होगा आपको। ओके, तो एन इज इक्वल टू क्या होता है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। तो एन इधर मैंने आप एन मतलब आपको पता चल गया number of observation plus one, जितने भी रहेगा एन, कुछ भी रहे, कितना भी नंबर रह सकता है, उसकी कोई पर्टिकुलर वैल्यू नहीं है। आपको क्वेश्चन के क्वेश्चन के हिसाब से, आपको प्रॉब्लम के हिसाब से आपको एन पता चल जाएगा। तो n plus one upon two जो भी आपका आंसर आएगा वो उसका जो टर्म, वो टर्म आएगा आपका, वो Median नहीं रहेगा। ओके, वो Median नहीं रहेगा, वो आपका टर्म आएगा। तो वो टर्म पे जो वैल्यू रहेगी वो आपका Median बन जाएगा। ओके, तो हम लोग पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आप लोग क्लियर हो जाओगे ऑटोमेटिकली। ओके, देखो अनग्रुप डाटा का मैंने एक पहले एग्जांपल लिया जिसमें नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारे ऑड है। ओके, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन क्या है हमारे, ऑड है। देखो पहले देख लेते हैं पहले ऑड है कि इवन है। ओके, जैसे कि अभी ये देखो one two three four five, five sir five मतलब ऑड नंबर है सर। ऑड नंबर मतलब the number which is divisible by, which is which is not divisible by two. तो फाइव डिविजिबल बाय टू है सर, नहीं है, तो क्या हो गया, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑड हो गए। तो सर ऑड होने के बाद हमें जो फॉर्मूला बताया गया था आपने, m is equal to n plus one upon two O B S, O B S मतलब ऑब्जर्वेशन। ओके, तो देखो n कितना मिला है हमें, n is equal to five, अभी मैंने आपके सामने काउंट किया। ओके, बट n मिल गया आपको। फिर उसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर, मैंने बताया था असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। चलो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। इसमें सबसे छोटा थर्टी टू है, thirty three, thirty eight, forty, forty three. ये मैं इरेज कर लेता हूँ।
तो अभी m is equal to five, so five कहाँ से आया, तो एन अपनी मिल गया था five plus one upon two, five plus one upon two कितना होता है, सिक्स अपॉन टू। तो सिक्स अपॉन टू होने के बाद जो आपका आंसर आएगा सिक्स डिवाइड बाय टू जो होता है थ्री सिक्स जीरो, तो आंसर क्या है आपका थ्री। तो थर्ड ऑब्जर्वेशन, तो थर्ड ऑब्जर्वेशन क्या है sir, first second third. Okay, तो थर्ड ऑब्जर्वेशन आ गया आपका Median. ओके, तो एम इज इक्वल टू ना थर्ड, ये थ्री आपका आंसर नहीं आएगा, आपका आंसर आएगा Median. ओके, तो अभी हम एक देख लिया, अभी हमने ऑड नंबर का देख लिया, अभी हम इवन नंबर का देखते हैं। ओके, पहले इवन नंबर का फॉर्मूला देख लेते हैं। ओके, इवन नंबर का फॉर्मूला है m is equal to m, m stands for median. Okay, m stands for median, तो median is equal to n upon two. N मतलब सर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, वो आपने बताया था हमें, वो पता अभी याद रह गया हमको। एन मतलब number of observation, n upon two. इधर भी क्या है देखो टी एच मतलब वो टर्म, ओके टर्म देखना है हमें, उसका जो वैल्यू आएगा वो आगे पुट ऑन करनी है। फिर वापस n plus two upon two, n plus two upon two, n plus two कितना होगा, एन मतलब अपना वही Statistics में फॉर्मूला याद हो गया, तो वैल्यू सिर्फ पुट ऑन करनी है, आपको आंसर ऑटोमेटिकली आ जाएगा, उसका कुछ ये नहीं है। ओके, तो ये आपका फॉर्मूला था। अभी हम इस पर भी एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ओके, तो ये रहा आपका क्वेश्चन एग्जाम्पल टू। इसमें देखो इवन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है। ओके, जस्ट कॉन्सेंट्रेट, मैं काउंट करता हूँ, आप देख लो सिर्फ one two three four five six, six observation है, सिक्स, हाँ सिक्स डिविजिबल बाय टू है। Okay, the number which is divisible by two is known as even number. Okay, ये आपका इवन नंबर का डेफिनेशन था। ओके, तो सबसे पहले हमने उसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लिया। असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद एन इज इक्वल टू हमें मिल गया सिक्स ऑटोमेटिकली, क्योंकि हमने पहले काउंट कर लिया था। एन मतलब क्या होता है sir, number, total number of observation. तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने, one two three four five six, मैंने आपके लिए काउंट करके रखा है। तो एन इज इक्वल टू सिक्स आ गया। तो m is equal to n, n upon two था ना इधर, फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, फॉर्मूला क्या था, m is equal to n upon two plus n plus two upon two, तो इधर ब्रैकेट था, upon the whole upon two. Okay, O B S, okay observation. तो देखो जैसे कि मैंने बताया था एन की वैल्यू क्या थी सिक्स, तो हम लोग ने इधर सिक्स पुट ऑन कर दिया, सिक्स अपॉन टू, तो six plus two upon two the term, okay, the whole divide by two. Okay, तो फिर उसके बाद आपको समझ रहा होगा कि क्या करना है, सिर्फ हमें वैल्यूज पुट ऑन करनी है। ओके, एक बार आपको पता चल गया ना कि कौन सी वैल्यू किधर पुट ऑन होगी, तो आपका जो Statistics के जो क्वेश्चंस रहते हैं ना वो आप ऑटोमेटिकली सॉल्व कर लोगे। अंडरस्टूड? ओके, तो लाइक आगे जाते हैं, third observation, six divide by two three, six plus two divide by two, six plus two आता है एट आता है इधर, सिक्स प्लस टू डिवाइड, आप सिक्स प्लस टू करोगे तो एट आएगा, the whole divide by two, eight divide by two आपका आंसर आएगा फोर। तो सर इधर अभी क्या करना है, फोर प्लस थ्री को, थ्री प्लस फोर को प्लस करना है क्या, क्योंकि इधर तो डायरेक्ट थ्री और फोर दिख रहा है हमें, तो उसको प्लस कर सकते हैं क्या? नहीं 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 नहीं, उधर देखो आगे टी एच लगा है, मतलब वो जो टर्म है, वो जो टर्म है अभी हमको थर्ड और फोर्थ टर्म को ऐड करना है। थर्ड और फोर्थ टर्म कौन से देखते हैं पहले, चलो फर्स्ट सेकेंड थर्ड और फोर्थ। ओके, तो फर्स्ट थर्ड और फोर्थ कौन से, थर्ड थर्टी एट है और फोर्थ फोर्टी है। ओके अंडरस्टूड। तो देखो thirty eight plus forty upon two, okay thirty eight plus forty कितना होता है, thirty eight plus forty is equal to seventy eight, seventy eight upon two is equal to thirty six. तो आपका Median आ गया थर्टी सिक्स। अभी आपको मैं ना एक ये दोनों भी मैंने आपको अनग्रुप डाटा के दोनों भी वेरिएशंस मैंने बता दिए। अभी मैं इससे भी एकदम फॉर्मूला ना यूज़ किए बिना भी आपको अगर आंसर फाइंड करना रहेगा ना तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। ओके, एकदम सिंपल बताता हूँ। जैसे कि देखो हमेशा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन अगर ऑड रहेंगे तो सेंटर मोस्ट नंबर जो रहेगा वो आपका Median रहेगा असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद। ओके, जब आप असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर लोगे तो आपको जो सेंटर मोस्ट नंबर रहेगा वो आपका Median रहेगा। कब? जब आपका नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन ऑड रहेगा। अंडरस्टूड। ओके, then next आपका जो ये रहेगा इवन नंबर्स रहेंगे। ये इवन नंबर्स में आपको क्या करना है पता है क्या? द नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन में ना आपको सेंटर मोस्ट नंबर नहीं मिलेगा। ओके, क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स जो है आपके इवन है। तो उसके बाद ना आपको क्या करना है, जब आप नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आप लिख लोगे ना असेंडिंग ऑर्डर में, तो उसके बाद आपको जो सेंटर में दो वैल्यू मिलेंगे। ओके, दो वैल्यू, जैसे कि मैं अभी आपको बताता हूँ, एक एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे कि five six seven eight nine ten. Okay, ये कितने हैं? ये कितने हैं? One two three four five six. N कितना आ गया आपका? N is equal to six. तो सर इसमें अभी जब देखने जाओगे ना तो ये जो बीच के ना बीच में दो टर्म बचेंगे अपने पास। ओके, बीच में कितने टर्म बचेंगे? दो टर्म बचेंगे। तो उन दोनों को ऐड कर दो, seven plus eight the whole divide by two. Okay, seven plus eight कितना होता है? कितना होता है? Fifteen. Fifteen divide by two, fifteen divide by two करोगे तो आपको आंसर आएगा सेवन पॉइंट फाइव। तो ये आ गया आपका Median. सिंपल एज that, कुछ ज़्यादा मैथमेटिकल लॉजिक लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली भी आपका आंसर आ सकता है। बट ये क्या है ना कि ये जब आपके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन एकदम छोटे, एकदम कम नंबर्स में रहेंगे ना तभी यूजफुल होता है। पर अगर आपको ज़्यादा रहेंगे ना, अगर आपको बहुत सारे नंबर में दिए रहेंगे, आपके जो एन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन बहुत लैक्स में रहेंगे, करोड़्स में रहेंगे, तो आप उसमें फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि आप गिन गिनते नहीं बैठोगे ना किधर बीच में जा रहा है। तो उस जगह पे हमें अपना फॉर्मूला यूज़ करना पड़ता है। इसके लिए आपको फॉर्मूला भी सिखाया गया है। ओके, तो एग्जाम में जब आप सॉल्व करोगे तो आपको दो तरीके के सॉल्व करने पड़ेंगे। एक तो आप माइंड में भी डायरेक्टली ऑटोमेटिकली कर लोगे, जो मैंने आपको एकदम ईजीएस्ट वे बताया, और एग्जाम में जब आप प्रेजेंटेशन करोगे तो आपको फॉर्मूला वाइज प्रेजेंटेशन करना पड़ेगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही था। होप आपको अच्छा लगा रहेगा और आपको इजी ट्रिक मैंने बता दी है कि Median कैसा फाइंड करते हैं, किसका, अनग्रुप डाटा का। हम अगले लेक्चर में ग्रुप डाटा के ऊपर डिस्कस करेंगे। अगर आपको कोई भी कोई भी क्वेरी रहेगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको आपकी जितनी क्वेरी हो सकती है उतनी मैं सॉल्व कर सकता हूँ। और अगर आपको पर्सनली मेरे से कुछ क्वेरी डिस्कस करनी रहेगी तो ये मेरा नंबर है seven four double nine one eight two six one six, ये मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है, तो आप प्लीज़ व्हाट्सअप नंबर पे मुझे टेक्स्ट कर लो। तो क्यों कॉल मत करना, क्योंकि ऐसा हम लोग इतने बिजी रहते हैं कि हम कॉल अटेंड नहीं कर पाते, तो कॉल अटेंड नहीं करोगे करेंगे ना तो आपको बुरा लग सकता है, तो प्लीज़ कॉल मत करो, आप मेरे को व्हाट्सअप टेक्स्ट कर लो कि सर मुझे ये ये डाउट है, प्लीज़ आप सॉल्व कर लो। तो आप जैस, जैसे कि आपका मैसेज आएगा, मैं थोड़ी देर बाद जैसे मेरे को टाइम मिलता है मैं चेक कर लूँगा और आपको आपके सॉल्यूशंस तक पहुँचा दूंगा। Okay, thank you for the day, I hope you like the lecture, thank you.